हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study our life में। तो अभी जो हमारा वॉल्यूम फोर platform का प्रैक्टिस सेट चल रहा है बिहार दरोगा के लिए, उसका आज हम सेट नंबर दस का डिस्कशन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और सेट ग्यारह का पीडीएफ हमने अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दिया है, जिसका लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। वहाँ से जाके आप लोग ज्वाइन करके और सेट को बना ले और अपना स्कोर हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें और उसका डिस्कशन हम कल करवा देंगे आप लोगों को। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि पूंजी के नियमित मूल्य क्षय को समायोजित करने के क्रम में किए गए सकल निवेश के मूल्य को क्या कहा जाता है? तो जब किसी पूंजी को नियमित मूल्य क्षय को समायोजित करने के क्रम में किए गए सकल निवेश को क्या कहते हैं? मूल्य ह्रास कहते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। किसी संस्था या सरकार के एक वर्ष की अनुमानित आय व्यय का लेखा जोखा जो होता है उसे क्या कहा जाता है? उसे बजट कहा जाता है। और मूल ह्रास क्या होता है कि पूंजी के नियमित मूल्य क्षय को समायोजित करने के क्रम में किए गए संकल किए गए सकल निवेश के मूल्य को मूल्य ह्रास कहा जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन है कि कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्तनीय लागत का योग क्या कहलाता है? तो कुल स्थिर लागत और कुल परिवर्तनीय लागत का योग कुल कीमत कहलाता है, कुल कीमत कहलाता है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, इनमें से कौन सा पौधा की वृद्धि मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण है? तो पौधा की जो वृद्धि होती है उसे मापने का कौन सा उपकरण है ये पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, crescograph. Crescograph पौधे की वृद्धि मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण क्रिस्कोग्राफ है। क्रिस्कोग्राफ का निर्माण जेसी बोस ने किया था। किसने? जेसी बोस ने किया था। और बोलीमीटर का उपयोग किसमें करते हैं? बोलीमीटर का उपयोग जो किया जाता है वो उष्मीय विकिरण को मापने के लिए, उष्मीय विकिरण को मापने के लिए। और क्रोनोमीटर का उपयोग पानी के जहाज़ों में सही समय का पता लगाने के लिए। और कार्डियोग्राफ को क्या करते हैं कि दिल की गतिविधि को पता लगाने के लिए कार्डियोग्राफर का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है चार नंबर, इनमें से किस इस्पात संयंत्र की स्थापना छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में रूसी सहयोग से की गई थी और इसमें उन्नीस सौ उनसठ में उत्पादन शुरू हुआ था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भिलाई इस्पात संयंत्र। भिलाई इस्पात संयंत्र की स्थापना छत्तीसगढ़ के दुर्ग जिले में रूसी सहयोग से की गई थी और उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में इसका उत्पादन शुरू हुआ था। और भिलाई संयंत्र को लौह अयस्क, डल्ली, राजहरा खानों से तथा कोयला कोरबा और करगाली खानों से प्राप्त होता है। भिलाई संयंत्र को जल दंदुला बांध से और विद्युत शक्ति कोरबा ताप शक्ति गृहों से प्राप्त होती है। दुर्गापुर इस्पात संयंत्र के द्वारा उत्पादन उन्नीस सौ बासठ ईस्वी से प्रारंभ हुआ था।
और बंगाल के आसनसोल में स्थापित किया गया था। राउरकेला इस्पात संयंत्र की स्थापना कब हुआ था? तो उत्पादन कब हुआ था? संयंत्र में उत्पादन जो होता है वो कब से हुआ था? तो उन्नीस सौ उनसठ से हुआ था राउरकेला में। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना में तीन लौह इस्पात संयंत्र की स्थापना किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है पांचवा, इनमें से किसका स्थापना लीग ऑफ नेशंस के स्थान पर की गई थी? तो इनमें से किसका स्थापना लीग ऑफ नेशन के स्थान पर की गई थी? तो इसका सही आंसर है बी, संयुक्त राष्ट्र का। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना जो है लीग ऑफ नेशन के स्थान पर की गई थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पाँच छः नंबर, मनोरा मनोरा का किला कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मनोरा का किला जो है वो तमिलनाडु में है। कहाँ है? तमिलनाडु में। मनोरा का किला दक्षिणी भारतीय राज्य तमिलनाडु के तंजावुर जिले में स्थित प्राचीन किला है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पौधे से बीज में भ्रूण होता है जो उचित परिस्थितियों में अंकुरित हो जाता है, इस प्रक्रिया को इनमें से किसके रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे अंकुरण कहा जाता है। पौधे में बीज में भ्रूण होता है जो उचित परिस्थितियों में क्या होता है, अंकुर जाता है, इस प्रक्रिया को अंकुरण कहा जाता है। और परागधानी से परागणवर्ती काग्र पर पहुंचने की क्रिया को परागण कहते हैं। और जब परागण की क्रिया एक ही फूल में हो तब उसे स्वपरागण कहा जाता है। और जब परागण की क्रिया एक ही पौधे के अलग-अलग फूल या एक ही जाति के अलग-अलग पौधे के फूलों में हो तब इसे परपरागण कहा जाता है। तो इसका सही आंसर अंकुरण हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आठ नंबर, जब लोगों जब लोगों को बजट के माध्यम से वित्त पोषित किया जाता है और सार्वजनिक वस्तुओं को किसी भी प्रत्यक्ष भुगतान से मुक्त उपलब्ध कराया मुफ्त उपलब्ध कराया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? तो जब लोगों को बजट के माध्यम से वित्त पोषित किया जाता है और सार्वजनिक वस्तुओं को किसी भी प्रत्यक्ष कर से मुफ्त उपलब्ध कराया जाता है तो इसे सार्वजनिक प्रावधान कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सार्वजनिक प्रावधान, ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत में सबसे नवीनतम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है। तो सबसे नाभिकीय नवीनतम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? तो वो है कुडनकुलम, ऑप्शन बी। कुडनकुलम भारत में सबसे नवीनतम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र है। और कुडनकुलम नाभिकीय ऊर्जा कहाँ है? तमिलनाडु में स्थित है। और कुडनकुलम के दूसरे यूनिट का परिचालन 15 अक्टूबर 2016 से किया जा रहा है। और तारापुर नाभिकीय रिएक्टर महाराष्ट्र में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में है, कोबारा आंध्र प्रदेश के नाभिकीय रिएक्टर का निर्माण प्रस्तावित है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, दस नंबर, किस पीढ़ी के कंप्यूटर भारी वैक्यूम ट्यूब आधारित और महंगे थे? तो किस पीढ़ी के? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पहली पीढ़ी की कंप्यूटर भारी वैक्यूम ट्यूब आधारित और महंगे थे। और प्रथम पीढ़ी के निर्वात ट्यूब थे, द्वितीय का ट्रांजिस्टर ट्यूब था और तृतीय पीढ़ी का जो था वो इंटीग्रेट चिप था। चतुर्थ पीढ़ी में फिर माइक्रो प्रोसेसर और पंचम पीढ़ी में U L S I, V L S I, notebook, laptop, internet का विकास हुआ। तो अभी जो हम लोग जो चीज़ इलेक्ट्रॉनिक्स माने यूज़ करते हैं, लैपटॉप, नोटबुक वगैरह, इंटरनेट वगैरह, ये सब पांचवी पीढ़ी का है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल की नियुक्ति से संबंधित है? तो राज्यपाल की नियुक्ति अनुच्छेद 155 में है। अनुच्छेद 155 में राज्यपाल की नियुक्ति है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बारह नंबर, सौभाग्य योजना केंद्र सरकार के किस मंत्रालय को नियंत्रित करता है? तो सौभाग्य योजना जो है वो किस मंत्रालय का है ये पूछा जा रहा है। तो सौभाग्य योजना जो है विद्युत मंत्रालय का है। किसका है? विद्युत मंत्रालय का है। ऑप्शन बी हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि वेब एड्रेस में डोमेन इंडिकेटर प्रत्यय जिसको बोलते हैं उसमें डॉट कॉम का क्या अभिप्राय होता है? तो जब हम लोग गूगल पे किसी चीज़ को सर्च करते हैं तो ऑटोमेटिक अगर डालते हैं तो ठीक है, वरना डॉट कॉम आ जाता है और ईमेल में भी डॉट कॉम लगा होता है, तो उसका क्या मतलब है ये पूछा जा रहा है। तो कंप्यूटर, कॉमन, कम्युनिकेशन और कमर्शियल है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या होता है? डॉट कॉम कमर्शियल कहलाता है। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। चौदह नंबर क्वेश्चन है कि भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना कब की गई थी? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, 1960 में। भारत में सीमा सड़क संगठन की स्थापना 7 मई 1960 को की गई थी। और इंडियन रोड कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? 1934 में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कौन तेईस साल तक भारत में रहे जिनकी पेंटिंग अब लोगों को रोजमर्रा के जीवन के परिदृश्य और दृश्यों को चित्रित करती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number A, George Chinnery. George Chinnery तेईस साल तक यानी कि 1802 से लेकर 1825 तक भारत में रहे और जिनकी पेंटिंग आम लोगों को रोजमर्रा के जीवन के परिदृश्य और दृश्यों को चित्रित करती है। जॉर्ज चेनेरी एक अंग्रेजी चित्रकार थे और जॉर्ज चेनेरी अपना अधिकांश जीवन एशिया, विशेषकर भारत और दक्षिण चीन में बिताया था। अगला क्वेश्चन है सोलह नंबर, नीति आयोग का गठन डैश 2015 को भारतीय योजना आयोग को समाप्त करके उसके स्थान पर किया गया। तो नीति आयोग का स्थापना कब किया गया? तो ये किया गया था एक जनवरी को। कब किया गया था? एक जनवरी को। एक जनवरी 2015 को नीति आयोग का, नीति आयोग की स्थापना किया गया था और भारतीय योजना आयोग को समाप्त करके इसे लाया गया था। और नीति आयोग का फुल फॉर्म होता है national institute for transforming India. और योजना आयोग का स्थापना कब हुआ था? तो 15 मार्च 1950 को किया गया था।
और इसे बदला कौन? तो प्रधानमंत्री इसे चेंज किए हैं। और नीति आयोग के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो जो हमारे प्रधानमंत्री होते हैं वही नीति आयोग के अध्यक्ष होते हैं। तो अभी कौन है हमारे प्रधानमंत्री? नरेंद्र सिंह, नरेंद्र मोदी, तो वही है नीति आयोग के अध्यक्ष। अगला क्वेश्चन है, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध गायक भूपेन हजारिका किस राज्य से संबंधित है? भूपेन हजारिका का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है असम। भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित सुप्रसिद्ध गायक भूपेन हजारिका असम से संबंधित है और भूपेन हजारिका को 2019 में भारत रत्न पुरस्कार नानाजी देशमुख एवं प्रणब मुखर्जी के साथ दिया गया था। अगला क्वेश्चन है अठारह नंबर, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट टीम, एक मिनट, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी में मैच रेफरी के रूप में नियुक्त की जाने वाली प्रथम भारतीय महिला का नाम बताइए। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, G S Lakshmi. G S Lakshmi जो है मैच रेफरी के रूप में नियुक्त की जाने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं और इक्यावन वर्षीय जी एस लक्ष्मी अब तक महिलाओं के तीन वनडे और तीन टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में रेफरी रह चुकी हैं। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना एक अप्रैल डैश को पाँच करोड़ रुपए की शेयर पूंजी के साथ की गई थी। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर <clears throat> बी 1935 में। भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई की स्थापना एक अप्रैल 1935 को पाँच करोड़ रुपए के शेयर पूंजी के साथ की गई थी। अगला क्वेश्चन है, फतेहपुर सीकरी स्थित बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? तो फतेहपुर सीकरी में जो बुलंद दरवाजा है उसका निर्माण करवाया था अकबर ने। किसने? अकबर ने करवाया था। और अकबर ने 1571 ईस्वी में फतेहपुर सीकरी को राजधानी भी बनाया था और 1572 में अकबर ने गुजरात पर विजय प्राप्त किया था और अकबर ने गुजरात विजय के उपलक्ष्य में बुलंद दरवाजा का निर्माण करवाया था और भारत का सबसे बड़ा दरवाजा बुलंद दरवाजा है। फतेहपुर सीकरी में पंचमहल सबसे महत्वपूर्ण भवन है। पंचमहल पर बौद्ध धर्म के स्तूप का प्रभाव है। बाबर ने रुहेलखंड में जामा मस्जिद का निर्माण करवाया था। कौन? बाबर ने। अगला क्वेश्चन है इक्कीस नंबर कि निम्नलिखित में से किस शहर को भारत में महलों का शहर द सिटी ऑफ पैलेसेस कहा जा के रूप में जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कोलकाता को भारत शहर शहर कोलकाता शहर को महलों का शहर कहा जाता है। कोलकाता को महल का शहर कहा जाता है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। जयपुर को पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। लखनऊ को नवाबों का शहर के नाम से जाना जाता है। तो ये सब आप लोग उपनाम याद कर लेंगे। बाईस नंबर क्वेश्चन है कि पदार्थ की प्रकृति से संबंधित मूलभूत सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, John Dalton ने। पदार्थ की प्रकृति से संबंधित मूलभूत सिद्धांत जॉन डाल्टन ने प्रतिपादित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
गंगा ग्राम परियोजना इनमें से किसके द्वारा शुरू की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय के द्वारा गंगा ग्राम परियोजना की शुरुआत की गई है। और पेयजल एवं स्वच्छता मंत्रालय द्वारा 23 दिसंबर 2017 को नई दिल्ली में नमामि गंगे कार्यक्रम के तहत गंगा ग्राम परियोजना का शुभारंभ किया गया था। और इस कार्यक्रम का उद्देश्य था कि गंगा नदी के तट पर स्थित गाँवों में संपूर्ण स्वच्छता का अनुपालन करना। और गंगा ग्राम परियोजना की शुरुआत 23 दिसंबर 2017 को हुई थी। नमामि गंगे योजना की शुरुआत कब किया गया था? 2014 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देहरादून से उड़ान भरने वाला भारत का प्रथम जैव ईंधन चलित जहाज कब नई दिल्ली स्थित इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर उतरा? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, अगस्त 2018 को। तो ये करेंट का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक, एक मिनट, हम्म। टोक्यो ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता भारतीय खिलाड़ी नीरज चोपड़ा का संबंध किस राज्य से है? तो वो नीरज चोपड़ा जिन्हें गोल्ड मेडल अभी मिला है तो जैवलिन थ्रो में, तो वो कहाँ से हैं? हरियाणा से हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। 26 नंबर क्वेश्चन है कि किसकी अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना अंतिम लक्ष्य घोषित किया था? तो इसका सही आंसर है option number C, Jawaharlal Nehru की अध्यक्षता में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने 31 दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वराज को अपना अंतिम लक्ष्य घोषित किया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं 27 नंबर, निम्नलिखित खनिजों पर विचार कीजिए। तो कैल्शियम है, लोहा है और सोडियम है। उपयुक्त खनिजों में से कौन मानव शरीर में पेशियों के संकुचन के लिए आवश्यक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, मानव के हड्डियों के लिए तीनों जरूरी है, कैल्शियम, लौह और सोडियम। तो डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 28 नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हृदयघात के सटीक लक्षण है? यानी हार्ट अटैक जो आता है उसका सही लक्षण पूछा जा रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, एक, दो और चार सही है। एक, दो और चार सही है, सिर में दर्द, इससे इसका कोई संबंध नहीं है। जब किसी पेशेंट को हार्ट अटैक आता है तो उसका जी मिचलाने लगता है, तेज पसीना आता है और सीने में बहुत तेज दर्द होता है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर में ऑक्सीजन का अभिगमन होता है। तो मानव शरीर में जो ऑक्सीजन का अभिगमन होता है वो होता है रक्त द्वारा, फिर फुफ्फुस द्वारा, फिर ऊतक द्वारा। तो एक, दो और तीन ये क्रम जो है बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। तीस नंबर क्वेश्चन है, अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थ का लगभग अस्सी प्रतिशत पदार्थ है। तो अधिकांश प्राणियों के जीवित पदार्थ का लगभग अस्सी प्रतिशत पदार्थ है, इसमें दिया हुआ है, इसमें मिलान करना है। एक मिनट, नहीं, मिलान नहीं करना है, इसमें आंसर चूज करना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रोटीन जो है अस्सी प्रतिशत होता है अधिकांश तक जीवित प्राणियों में। कितना? अस्सी प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सुमेलित कीजिए। तो सबसे पहले कुनैन, कुनैन से क्या किया जाता है? <coughs> सॉरी, कुनैन जो है वो मलेरिया की दवाई से बनता है। क्रोसिन, क्रोसिन जो है, क्रोसिन ये ज्वर के लिए है, ज्वर की दवा। और एविल जो है वो एलर्जी की दवा है। और कंपोज जो है वो नींद की दवा है। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, बत्तीस नंबर, लैक्टोज के जल अपघटन से प्राप्त होता है। तो इसका सही आंसर है ग्लूकोज प्लस लैक्टोज। लैक्टोज के जल अपघटन से ग्लूकोज प्लस लैक्टोज अपघटन प्राप्त होता है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही answer. Thirty three number question है कि यदि आरबी, यदि आरबीआई रेपो रेट बढ़ा देता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? तो महंगाई घटेगी। अगर आरबीआई अपना रेपो रेट बढ़ाता है तो भारतीय अर्थव्यवस्था पर महंगाई घटने के रूप में पड़ती, महंगाई इसके पे क्या पर, अर्थव्यवस्था में क्या प्रभाव पड़ता है? महंगाई घटने लगती है। और रेपो दर वह दर होता है जिस दर पे आरबीआई व्यावसायिक बैंकों को अल्पकालीन उधार धन लेने के बदले ब्याज लेते हैं, और वह दर जिस पर आरबीआई बैंकों को कर्ज देती है उसे बैंक दर कहते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य त्योहार युग्म सही नहीं है? तो उसका सही आंसर देखते हैं। तो चौंतीस में छठ पूजा बिहार सही है, गुरु पर्व महाराष्ट्र का ये भी सही है, दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल का ये भी सही है, बैसाखी उत्तर प्रदेश, ये जो हमें लग, ये गलत है युग्म, ये गलत युग्म है। तो दिया बैसाखी कहाँ का त्यौहार है? बैसाखी त्यौहार पंजाब का है। कहाँ है? पंजाब का है। और यह पंजाब के आसपास प्रदेशों में भी मनाया जाता है बैसाखी। और बैसाखी त्यौहार रबी फसल पकने का प्रतीक है। क्या रबी फसल जब पकता है उसके लिए ये लोग सेलिब्रेट करते हैं। अगला क्वेश्चन है, रण उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? रण, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, रण जो है वो गुजरात में मनाया जाता है। कहाँ? रण उत्सव गुजरात राज्य में मनाया जाता है। और रण उत्सव संगीत, नृत्य, श्वेत रण की प्राकृतिक सुंदरता का एक उत्सव है। यह उत्सव गुजरात के कच्छ के रण में मनाया जाता है। और नौका विहार उत्सव कहाँ मनाया जाता है? केरल में मनाया जाता है। नौका विहार केरल का पर्व है, ये भी इम्पोर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी स्थलाकृति नदियों के युवा अवस्था का चित्रण नहीं करता है? तो युवा अवस्था का चित्रण नहीं करता है तो वो है डेल्टा, ऑप्शन बी। डेल्टा स्थलाकृति नदियों की युवावस्था का चित्रण नहीं करता है। डेल्टा नदी के वृद्धावस्था में बनी स्थलाकृति है। डेल्टा का आकार प्रायः त्रिभुजाकार होता है। जब नदी युवावस्था में होती है तो नदी अपने कछार में भू आकृतियों का निर्माण करती है और नदियां युवावस्था में भी इकार, भी आकार की घाटी, जॉर्ज कैनियन, छिपरीकाई आदि का निर्माण करती है। ये सभी स्थलाकृतियां नदी की अपरदन के कारण बनती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं सैंतीस नंबर, निम्नलिखित में से कौन सी पहाड़ी भारतीय प्रायद्वीप पठारी में नहीं पाई जाती है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, लुसाई पहाड़ियाँ। लुसाई पहाड़ी भारतीय प्रायद्वीप पठार में नहीं पाई जाती है। लुसाई पहाड़ी समानांतर श्रेणी के रूप में है, जिसे मीजो पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। किसे? मीजो पहाड़ियों के नाम से जाना जाता है। और जवादी पहाड़ी पूर्वी घाट में स्थित, जो तमिलनाडु राज्य में है। बेलीकोंडा पहाड़ी आंध्र प्रदेश में तथा नल्लामल्ला पहाड़ी आंध्र प्रदेश में तेलंगाना राज्य क्षेत्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे वैध मुद्रा नहीं माना जाता है? तो वैध मुद्रा सोना को नहीं माना जाता है। सोना को समीप्त समीपस्थ मुद्रा माना जाता है और ऐसी संपत्ति जो जल्दी तथा अपनी आसानी से मुद्रा में परिवर्तित किया जाता है उसे संपिस्त मुद्रा कहा जाता है। जैसे कि घर हो गया, जमीन, सोना, चांदी, ये सब संपिस्त मुद्रा हो गया। अब वह मुद्रा जो सरकार के आदेश पर चलन में रहती है वैध मुद्रा कहलाता है। जैसे सिक्का हो गया, नोट हो गया, ये सब वैध मुद्रा है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित नहीं है तो इसका सही आंसर जो है वो शिमला पीर पंजाल, ये जो सुमेलित नहीं है क्योंकि शिमला पीर पंजाल श्रेणी में सुमेलित नहीं है। पीर पंजाल श्रेणी जम्मू कश्मीर में है। कहाँ है? जम्मू कश्मीर में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोझिकोड बंदरगाह भारत के किस प्रदेश में स्थित है? कोझिकोड भारत के केरल में स्थित है। कहाँ? केरल में स्थित है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। गंगा का डेल्टा निम्नलिखित में से किस प्रकार का डेल्टा का उदाहरण है? तो पक्षी के पंजा का डेल्टा बनाता है। गंगा का डेल्टा जो है वो पक्षी पंजा डेल्टा का उदाहरण है। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर, सॉरी चापाकार डेल्टा है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। गंगा का डेल्टा चापाकार डेल्टा का उदाहरण है और त्रिभुजाकार आकृति वाले डेल्टाओं का नाम चापाकार डेल्टा होता है। तो मतलब कि ये भी जो होगा वो त्रिभुजाकार का डेल्टा होगा। अगला क्वेश्चन है बयालीस नंबर, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध है। तो अनुच्छेद 25 जो है वो किसका संबंध है? तो वो धर्म धर्म की स्वतंत्रता से संबंधित है। अनुच्छेद 25 से 28 तक धर्म की स्वतंत्रता से संबंध है और अनुच्छेद 25 अंतःकरण की स्वतंत्रता से है। भारत में धर्मनिरपेक्ष देश है जिसे प्रस्तावना में भी जोड़ा गया है। भारत कैसा देश है? धर्मनिरपेक्ष देश है। तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। जब धार्मिक स्वतंत्रता हमारा अनुच्छेद 25 है तो इसी के अनुसार सिख धर्म को कृपाण रखने का अधिकार है। अगला क्वेश्चन है, टोक्यो पैरा ओलंपिक खेलों के लिए कौन सा थीम सॉन्ग जारी किया गया? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, कर दे कमाल तू। अगला क्वेश्चन है, ई आई यू द्वारा जारी सेफ सिटीज इंडेक्स 2021 के अनुसार भारत का सबसे सुरक्षित शहर कौन सा है? तो सबसे सुरक्षित शहर इसमें ऑप्शन डी दे रहा है, बट ये सातवें स्थान पे है, ठीक है, इसको सातवां स्थान मिला है और पहला स्थान जो मिला है वो मुंबई को मिला है। तो इसमें यहाँ पे ये गलत ऑप्शन दे दिया है, तो आप लोग अगर ए लगाए होंगे जिन लोगों ने, उनका आंसर सही है, ठीक है। तो भारत को क्या स्थान मिला है? सातवां स्थान मिला है और मुंबई प्रथम स्थान पे है। तो यहाँ पहला स्थान पूछा जा रहा है, इसलिए आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा मुंबई। यूपीएससी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो नए यूपीएससी के जो अध्यक्ष बने हैं वो बने हैं पीके जोशी। यूपीएससी के नए अध्यक्ष पीके जोशी, ये बहुत वीवीआई क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर, मार्च 2021 में यात्री रेलगाड़ी मिताली एक्सप्रेस चलाई गई है। तो मिताली एक्सप्रेस कहाँ से कहाँ चलाई गई है? तो ये चलाई गई है न्यू जलपाईगुड़ी से ढाका के बीच। न्यू जलपाईगुड़ी से ढाका के बीच मिताली एक्सप्रेस को चलाई गई है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विस्थापन के परिमाण के बारे में सत्य है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह तय की गई दूरी से कम या उसके बराबर हो सकता है। विस्थापन का जो परिमाण होता है वो तय की गई दूरी से कम या उसके बराबर हो सकता है। ऑप्शन बी हो जाएगा सही आंसर। अब यहाँ से ये एक ग्राम और चार ग्राम के दो द्रव्यमान बराबर गतिज ऊर्जा से गति कर रहे हैं, उनके रैखिक संवेग की निष्पादित होगी। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, वन रेशियो टू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। और क्या होता है कि संवेग को दो गुना होने पर गतिज ऊर्जा चार गुनी हो जाएगी और गतिज ऊर्जा होने पर संवेग क्या होगा, रूट टू गुना हो जाएगा। तो ये याद रखेंगे और बनाएंगे तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन सी। पचास नंबर क्वेश्चन है कि प्रकाश की चाल आवृत्ति से निम्नलिखित में किस सूत्र से संबंधित है? तो प्रकाश की चाल बराबर होता है, चाल बराबर आवृत्ति गुने तरंग दैर्घ्य हो जाएगा। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी वेग पर चलती हुई एक ट्रेन से एक व्यक्ति platform पर एक गेंद को गिराता है। platform पर खड़ा एक प्रक्षेप द्वारा देखा गया गेंद का मार्ग क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, एक परवलय हो जाएगा। किसी वेग पर चलती हुई एक ट्रेन से एक व्यक्ति platform पर कोई गेंद को गिराता है तो platform पर जो खड़ा प्रक्षेप द्वारा देखा जाएगा तो वो गेंद का मार्ग क्या हो जाएगा? परवलय होगा। यदि ट्रेन से गेंद को बाहर फेंका जाता तो ट्रेन में खड़े व्यक्ति उसके द्वारा जो पथ होता वो सरल देखा जाएगा। कैसा? सरल देखा जाएगा। लेकिन platform पर पूछा जा रहा है तो platform पर परवलय हो जाएगा। बावन नंबर क्वेश्चन है, तापमान के बढ़ने पर गैस का दाब बढ़ जाता है क्योंकि उच्चतर तापमान पर, उच्चतर तापमान पर गैस के अणुओं की गतिज ऊर्जा उच्चतर होती है। ऑप्शन सी हो जाएगा। तापमान बढ़ने पर गैस पर दाब बढ़ जाता है, उच्चतर तापमान पर गैस अणु की गतिज ऊर्जा उच्चतर हो जाती है। ऑप्शन सी सही है। अगला क्वेश्चन है, विद्युत संयोजी यौगिक साम्यावस्था प्रदर्शित नहीं करती है क्योंकि विद्युत संयोजी यौगिक साम्यावस्था प्रदर्शित नहीं करती है क्योंकि विद्युत संयोजी बंध अदिशात्मक होते हैं। क्या होता है? विद्युत अदिशात्मक हो जाता है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, मानव के आमाशय में एक्स अम्ल उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है, वह एक्स अम्ल कौन सा है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि मानव के आमाशय में एक्स अम्ल जब उत्पन्न होता है जो भोजन के पाचन में सहायता होता है तो उस एक्स अम्ल का नाम हो जाएगा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या नाम हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। पचपन नंबर क्वेश्चन है, ऋणावेशित परमाणु में प्रोटॉन की संख्या क्या है? तो ऋणावेशित ऋणावेशित परमाणु में प्रोटॉन की संख्या परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या से कम है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है छप्पन नंबर, एक मिनट, छप्पन नंबर है, M M A world champion बना बनने वाला पहला भारतीय मूल का खिलाड़ी है। तो M M A world champion बनने वाला पहला भारतीय मूल का खिलाड़ी कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number D, Arjun Bhullar. Arjun Bhullar जो है ये मास्टर आर्ट मार्शल आर्ट के बारे में पूछा जा रहा है। मार्शल आर्ट वर्ल्ड चैंपियन बनने वाला पहला भारतीय मूल खिलाड़ी कौन है? तो अर्जुन भुल्लर है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। संतावन नंबर क्वेश्चन है कि दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2019 किसे दिया गया? तो 2019 का जो दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया है, अभी 2021 में दिया गया है, तो वो रजनीकांत को दिया गया। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर।
जानवरों के लिए दुनिया की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन किस देश ने की है, किस देश ने खोज बनाई है? तो इसका सही आंसर है रूस। जानवरों के लिए दुनिया की पहली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन रूस देश ने बनाई है। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, एल एंड टी तकनीकी सेवा के लिए नए एमडी और सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B, Amit Chadha. L and T तकनीकी सेवा के लिए नए एमडी और सीईओ जो बने हैं वो अमित चड्डा बने हैं। अगला क्वेश्चन, कुश्ती के खिलाड़ी बजरंग पुनिया ने टोक्यो ओलंपिक पद के लिए कौन सा पदक जीता है? तो बजरंग पुनिया जो है उन्हें कौन सा पदक मिला है? तो उन्हें मिला है कांस्य पदक, ब्रॉन्ज मेडल। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। बजरंग पुनिया को टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक मिला है। इकसठ नंबर क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2021 का थीम क्या है? तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस का थीम है ए सतत भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी। ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। बासठ नंबर क्वेश्चन है, चैनल द्वीप समूह इंग्लिश चैनल का द्वीप समूह है, यह किन दो देशों के बीच स्थित है? चैनल चैनल द्वीप समूह जो है इंग्लिश चैनल का द्वीप समूह है, यह किन दो देशों के बीच स्थित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, फ्रांस और ब्रिटेन के बीच चैनल द्वीप समूह स्थित है। अगला क्वेश्चन है, डक बिल डायनासोर की एक प्रजाति यनातोसारस इजांग इजांगी किस देश में खोजी गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जापान में। डक बिल डायनासोर की एक नई प्रजाति है जो यनातोसारस इजांगी देश में खोजी गई है। किस देश में? तो जापान देश में खोजी गई है। कौन सी प्रजाति है आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। अगला क्वेश्चन है, ई ट्रेडिंग पोर्टल परिणीत किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ई ट्रेडिंग पोर्टल जिसका नाम परिणीत है, ये जो लॉन्च किया गया है ये किया गया है power grid corporation of India limited के द्वारा। इसे हम पिछले सेट में भी बताए थे कि ई ट्रेडिंग देखिएगा तो पावर ग्रिड किससे संबंधित है, इलेक्ट्रॉनिक से संबंधित है, तो ई ट्रेडिंग इलेक्ट्रॉनिक, तो इसे आप लोग ऐसे रिलेट करके टिक कर सकते हैं अगर याद ना रहा तो। और जिन लोगों को याद रहता है, जिन लोग समझते हैं, तो उनकी कोई बात ही नहीं है। अगला क्वेश्चन जो मैथ्स है हमारा, तो इसको हम डायरेक्ट आंसर करेंगे। तो 65 का आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, और 66 का आंसर हो जाएगा, 66 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है 67 नंबर, तो 67 का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 3310। आगे देखते हैं 68 नंबर, 68 नंबर क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा Four whole one by nine hour. Option number B हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी नाइन नंबर, सिक्सटी नाइन का आंसर हो जाएगा option number C, eight whole four by twelve percent. अगला क्वेश्चन है सेवेंटीन नंबर, जो पॉलिटी से क्वेश्चन है, इसे हम यहाँ आंसर करते हैं। एक मिनट। राज्यसभा किसके द्वारा भंग किया जा सकता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता है। राज्यसभा अस्थायी सदन है और राज्यसभा का जो राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधि सभा है। राज्यसभा राज्यों के हित से संबंधित सभा है। विधान परिषद को राज्यपाल भंग नहीं कर सकता है, उसी तरह से राज्यसभा को कोई राज्यसभा भंग नहीं होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल में कौन सा मौलिक अधिकार निलंबित नहीं किया जा सकता? जब आपातकाल लगता है, जो अनुच्छेद तीन सौ बावन में दिया हुआ है राष्ट्रीय आपातकाल, तो इसे इसमें कौन सा मौलिक अधिकार निलंबित नहीं होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीवन का अधिकार। मौलिक अधिकार निलंबित किया जा सकता है यदि राष्ट्रीय आपातकाल के समय राष्ट्रपति निलंबित हेतु आदेश जारी करते हैं तो। राष्ट्रपति के आपातकालीन अधिसूचना में जिस मौलिक अधिकार को निलंबित करने का उल्लेख है वह मौलिक अधिकार निलंबित हो सकता है और अनुच्छेद 20 और 21 को समाप्त नहीं किया जा सकता है। भारत में अब तक तीन बार आपातकाल लागू हो चुका है। राष्ट्रीय आपात का अनुमोदन संसद द्वारा एक माह के अंदर होना अनिवार्य है, तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जीवन का अधिकार। बहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि मौलिक मौलिक अधिकार किस प्रकार निलंबित किए जा सकते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन, एक मिनट एक मिनट, आप लोग थोड़ा सा, हाँ तो ये सेम क्वेश्चन है, थोड़ा बहुत मिलता जुलता क्वेश्चन है, तो इसका भी सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। यदि राष्ट्रीय आपातकाल के समय राष्ट्रपति इस हेतु आदेश जारी करते हैं तो मौलिक अधिकार निलंबित किए जा सकते हैं। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। तिहत्तर नंबर क्वेश्चन है कि भारत के संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो स्वतंत्रता का अधिकार जो है वो अनुच्छेद 19 में वर्णित है। भारतीय संविधान में स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 में वर्णित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संविधान के कौन से संशोधन द्वारा संविधान में नागरिकों के मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सन उन्नीस सौ छिहत्तर में बयालीसवां संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया। अगला क्वेश्चन है, मौलिक अधिकारों का वर्णन भारतीय संविधान के किस भाग में किया गया है? तो मौलिक अधिकारों का वर्णन भाग तीन में किया गया है। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। मौलिक अधिकार का वर्णन भाग तीन में किया गया है और मौलिक अधिकार अमेरिका से लिया गया है। और मौलिक अधिकार में प्रथम मौलिक अधिकार समानता का अधिकार है और संविधान भाग चार का संबंध राज्य के शक्ति के विस्तार से है, पाँच का संबंध संघ के शक्ति के विस्तार से है।
और मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट्स जिसे बोलते हैं वो भाग तीन में है। अगला क्वेश्चन है कि बिंदुसार के शासनकाल में अशोक किस अंचल का गवर्नर था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तक्षशिला और उज्जैनी, ये दोनों का था। क्योंकि बिंदुसार का शासनकाल में अशोक जो था वो तक्षशिला और उज्जैनी अंचल का राज्यपाल था। अशोक शासक बनने से पूर्व अवंती का राज्यपाल था और अशोक तक्षशिला के विद्रोह को दबाने के लिए गया था। अशोक से पूर्व तक्षशिला के विद्रोह को सुसीम दबाने के लिए गया था, लेकिन पुनः विद्रोह हो गया था और दिव्यबादन पुस्तक में तक्षशिला में दो विद्रोहों का उल्लेख किया गया है। अगला क्वेश्चन है, देखते हैं कि सूची एक मिलान सूची एक मिलान सूची दो से कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसका एक छोटा करना पड़ेगा, तब ऑप्शन हम चूज कर पाएंगे। वैसे हम ऐसे बता देते हैं आप लोगों को मिलान करके। तो सबसे पहले अशोक स्तंभ, अशोक स्तंभ जो है वो लौरिया नंदगढ़ से है और तीन हो जाएगा इसका, इसका तीन हो जाएगा लौरिया नंदगढ़। लोमस ये सारयुक्त स्तंभ जो है, सारयुक्त स्तंभ ये रामपुरवा से है, चार रामपुरवा हो जाएगा। लोमस ऋषि गुफा ये नागा अर्जुन हिल्स एक, और छिद्रायुक्त तरकूप जो है ये रोपड़ से है, ऑप्शन दो, इसका दो हो जाएगा। तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन के मुताबिक वो सी हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि गुरु नानक का जन्म तलबंडी नामक स्थान पर किस वर्ष, किस वर्ष में तथा किस नदी के किनारे हुआ था? तो गुरु नानक का जो जन्म हुआ था वो तलबंडी नामक स्थान पर हुआ था चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में रावी नदी के तट पर। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। 79 नंबर क्वेश्चन है कि पानीपत के प्रथम युद्ध ने लो, लोदी वंश की रीढ़ की हड्डी ही तोड़ दी। इसके परिणाम स्वरूप बाबर के नियंत्रण में एक बहुत बड़ा भूभाग आ गया, वह भूभाग फैला था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दिल्ली से आगरा तक। पानीपत के प्रथम युद्ध में लोदी वंश की रीढ़ की हड्डी ही तोड़ दी तथा उसके परिणाम स्वरूप बाबर के नियंत्रण में एक बहुत बड़ा भूभाग आया, वह भूभाग दिल्ली से आगरा तक फैला हुआ था। और पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 को बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच हुआ था, जिसमें इब्राहिम लोदी मारा गया था। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 17 क्या है, ये पूछा जा रहा है। तो इसका सही आंसर है अनुच्छेद 17 जो है वो असंप्रियता का उन्मूलन करता है। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। असप्रियता हमारे देश में एक अभिशाप था, इसे समाप्त करने के लिए संसद ने कानून बनाया और 1955 में भारतीय असंप्रियता निवारण अधिनियम संसद में इसे पारित किया गया और 1976 में इसका नाम बदलकर भारतीय नागरिक अधिकार संरक्षण अधिनियम कर दिया गया। कब? 1976 में। अगला क्वेश्चन देखते हैं इक्यासी नंबर, भारत सर भारत में सरकार संघात्मक है क्योंकि, तो इसका सही आंसर इसमें नहीं है, ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखते हैं आंसर सही हो जाएगा सी, तीन और चार। तीन और चार जो है संविधान सर्वोच्च है और भारत में स्वतंत्र नागर नगर पालिका है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है? तो जापान का मैनचेस्टर जिसको कहा जाता है वो है क्या है? ओसाका। ओसाका को जापान का मैनचेस्टर कहा जाता है और मैनचेस्टर इंग्लैंड में सूती वस्त्र के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? सूती वस्त्र के लिए मैनचेस्टर इंग्लैंड में प्रसिद्ध है। और उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसको कहा जाता है? कानपुर को कहा जाता है। और भारत के सूती वस्त्र की राजधानी मुंबई को कहते हैं। अहमदाबाद को भारत का बोस्टन कहा जाता है और कपास की जन्मभूमि भी भारत ही है। सूती वस्त्र उद्योग कृषि पर आधारित भारत की सबसे बड़ी उद्योग है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अट्ठासी नंबर की प्रमुख मत्स्य क्षेत्र ग्रांड बैंक स्थित है। तो इसका सही आंसर है उत्तरी अटलांटिक महासागर में प्रमुख मत्स्य क्षेत्र ग्रांड बैंक स्थित है। अगला क्वेश्चन है, लेखा अनुदान संघ सरकार की अनुमानित प्रदान करता है, अनुमति प्रदान करता है। लेखा अनुदान संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए अनुमति प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन है, भारत में बहुराष्ट्रीय कंपनी को प्रोत्साहन देना, बढ़ावा देना क्या कहलाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी, निजीकरण, उदारीकरण और वैश्वीकरण की नीति। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन है कि भारत में नगद कोष अनुपात में वृद्धि के लिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक साख सृजन को कम करता है, ऑप्शन ए। भारत में नगद कोष अनुपात में वृद्धि के लिए एक साख सृजन को कम करता है। 87 नंबर क्वेश्चन है कि महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण किसके गणतंत्र में हुआ था? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मल्लों को। बुद्ध का महापरिनिर्वाण मल्लों के गणतंत्र में हुआ था। और बौद्ध धर्म के प्रवर्तक गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था और उनका जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व हुआ था। नागा अर्जुन बांध अवस्थित है, तो नागा अर्जुन बांध जो है वो कृष्णा नदी पे है। कहाँ है? कृष्णा नदी पे। ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर। 89 नंबर क्वेश्चन है कि विश्व का लगभग एक तिहाई प्राकृतिक रबर का उत्पादन होता है। तो एक तिहाई भाग जो है रबर का उत्पादन करता है वो करता है थाईलैंड। ऑप्शन बी हो जाएगा इसका सही आंसर। नब्बे नंबर क्वेश्चन है कि भारत की सरकारी भाषा संबंधी प्रावधान का संशोधन संशोधन को सकता है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सामान्य बहुमत से भारत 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 का जो सरकारी भाषा है उसके संबंध में कोई प्रावधान या संशोधन लाया जा सकता है सामान्य बहुमत से। अगला क्वेश्चन है 91 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो सही सुमेलित नहीं है गोवा, गोवा का जो है वो मराठी और कोंकणी भाषा है। मेघालय का मेघालय का खांसी गारो अंग्रेजी ये सही है। नागालैंड का जो हो जाएगा अंग्रेजी, झाओ, कोल्या और शेमा, ये भी। सिक्किम का तिब्बती ये जो है ये गलत दिया हुआ है, ऑप्शन ए हो जाएगा इसका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है, सिक्किम का वैसे भाषा जो है वो है लेप्चा, भुड़िया, नेपाली, लिम्बू और अंग्रेजी बोली जाती है वहाँ पे। अगला है शक्तिमान वन और शक्तिमान टू अनुवांशिक परिवर्तित फसलें हैं, तो ये किस फसलें की अनुवांशिक परिवर्तित है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये मक्का की है। किसकी? मक्का की फसलें हैं। और गंगा सफ़ेद टू जो है और गंगा थ्री, गंगा फाइव, हिम एक सौ तेईस, सरताज दक्कन एक सौ एक, एक सौ सात, बी एल नाइन्टी टू, ये सब मक्का की संकर प्रजाति है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिहार सरकार ने कोविड नाइन्टीन के से मरने वाले परियोजनों को कितनी राशि देने का निर्णय लिया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, चार लाख। बिहार सरकार ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले के परिजनों को चार लाख रुपए देने की राशि का निर्णय लिया है। अब ये समाप्ति भी हो चुका है शायद। 94 नंबर क्वेश्चन है कि वर्ष 1932 के पूना समझौते के साथ किसका सीधा संबंध था? तो पूना समझौता का सीधा संबंध था भारतीय दलित वर्ग से। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 95 नंबर क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध में भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? तो साइमन कमीशन में एक भारतीय सदस्य नहीं था, इस कारण भारतीय द्वारा जन आंदोलन चलाया गया था। तो ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। 96 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस शासक ने पांच दुर्ग को एक श्रृंखला बनाई जिसे मानकोट का दुर्ग कहा जाता है? तो मानकोट का दुर्ग कहा जाता है, ये बनाया था इस्लाम शाह सूरी, शाह सूर शासक ने। ऑप्शन सी हो जाएगा इस्लाम शाह सूर ने। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। मानकोट जम्मू कश्मीर के ऐतिहासिक स्थानों में से एक है और इस्लाम शाह सूर 1545 से तिरपन एडी शेरशाह सूरी के उत्तराधिकारी था। अगला क्वेश्चन देखते हैं 97 नंबर, कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? तो कर्नाटक के नए मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई बने हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा इसका सही आंसर। और ये आंसर बुक में दिया हुआ है, ये जो गलत है, हो सकता है कि बट बुक प्रिंट होने के टाइम यही ऑप्शन रहा हो, इसलिए इसका सही आंसर अभी डी हो जाएगा, बट बुक में ये दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि 26 से 27 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री किस देश के दौरा पर थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 26 से 27 मार्च 2021 को प्रधानमंत्री बांग्लादेश के दौरा पे गए थे। उसके बाद है नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर में भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सत्तासी पॉइंट अंठावन मीटर की अंठावन मीटर में भाला फेंक कर स्वर्ण पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय योग महोत्सव 2021 का आयोजन 1 से 7 मार्च तक कहाँ किया गया? तो यह उत्तराखंड के ऋषिकेश में किया गया। ऑप्शन सी हो जाएगा इसका सही आंसर। तो ये हमारा यहाँ पे समाप्त होता है सौ क्वेश्चन, और अगले सेट सेट के साथ मिलेंगे जो सेट नंबर हमारा ग्यारह होगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।